Hello student, welcome to my channel shravan lecturer. आज हम आपको बताएंगे class 10 science यानी कि विज्ञान का हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर 2, ठीक है, जिसका नाम है अम्ल क्षार एवं लवण यानी कि Acids Bases and Salts, ठीक है। हम लोग पूरा चैप्टर यानी कि पूरा अध्याय एक ही वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। पूरा अध्याय आपका एक ही वीडियो में खत्म हो जाएगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप इससे पहले चैप्टर नंबर फर्स्ट रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण को नहीं देखा है तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर देखना, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि अम्ल क्या होता है, ठीक है, यानी कि Acid क्या होता है, अम्ल की परिभाषा। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे अम्ल। तो मैं आपको बता दूं कि वे पदार्थ, वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं, जैसे वे पदार्थ जिनका स्वाद खट्टा होता है, जिन्हें आप जब खाते हो तो उनका स्वाद खट्टा होता है, ठीक है, तथा नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। अगर नीले लिटमस पेपर को आप इसमें डालोगे तो वो लाल रंग का कर देगा, तो वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका अम्ल कहलाता है, ठीक है। तो ये तो एक सिंपल सा आपका डेफिनेशन है कि वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं तथा नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं, अम्ल कहलाते हैं। वैसे आपके माइंड में आया होगा, जैसे आपका नींबू है, नींबू आपका खट्टा होता है तो वो एक अम्ल है, हाँ जाहिर सी बात है वो एक आपका अम्ल है। जैसे आपका सिरका है वो भी एक अम्ल ही है। तो मतलब जो खट्टे होते हैं वे आपके अम्ल होते हैं। अब आपको मैं एक आपका एक और डेफिनेशन बताता हूं, वो है आर्हेनियस सिद्धांत के अनुसार, ठीक है। ये आपका आर्हेनियस के सिद्धांत के अनुसार है, ये आपका बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे पहले आप आर्हेनियस के सिद्धांत के अनुसार समझ लो कि वे पदार्थ जो जलीय विलयन में वियोजित होकर, वियोजित होने का मतलब है टूटना, तो जब ये वियोजित होते हैं तो क्या होता है, वियोजित होकर हाइड्रोजन आयन यानी कि H plus ion देते हैं। जब इन्हें आप जलीय विलयन में डालोगे तो ये वियोजित हो जाएंगे, लेकिन वियोजित होकर H plus ion देती हैं यानी कि हाइड्रोजन आयन देती हैं, तो ये आपका क्या कहलाता है, अम्ल कहलाता है। तो आप इन दोनों डेफिनेशन को याद रखना, ठीक है। तो ये है आर्हेनियस के सिद्धांत के अनुसार, काफी आसान सा है, आप लोग समझ सकते हो कि वे पदार्थ जो जलीय विलयन, जलीय विलयन याद रखना कि जलीय विलयन में वियोजित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं तो वो आपका क्या कहलाता है, अम्ल कहलाता है, ठीक है। अब मैं आपको उदाहरण, थोड़ा अम्ल का उदाहरण बता देता हूं। जैसे अम्ल का उदाहरण बहुत सारा है, अगर आप लोग नहीं जानते हो तो अभी आप लोगों को बहुत सारा उदाहरण पता चल जाएगा, ठीक है। तो उदाहरण आप लोग समझ लो, उदाहरण को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर कोई पूछ ले तो आपको क्या कहना है, देखो जैसे आपका HCl है, केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग HCl, ठीक है। HCl क्या है आपका, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, तो ये आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है यानी कि HCl। And मैं आपको एक और बता देता हूं, जैसे आपका है CH3, ठीक है, CH3COOH, ये आपका क्या है, CH3COOH आपका क्या है, ये आपका सिरका यानी कि एसिटिक अम्ल है, ठीक है। एंड आप लोगों को एक और आप लोग समझो, वो आपका जैसे H2SO4, H2SO4 यानी कि ये क्या है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है आदि, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो, ये आपका एक आपका उदाहरण है, जो कि अम्ल का उदाहरण है, ठीक है। यहां तक आपको समझ में आ गया कि अम्ल का डेफिनेशन क्या है, दोनों आपको डेफिनेशन समझ में आ गया, और यहां से आपको समझ में आ गया कि अम्ल का उदाहरण क्या है। अब आप लोग समझो जो मेन चीज है वो, ठीक है, यानी कि अम्लों के भौतिक गुण, ठीक है, फिजिकल प्रॉपर्टीज आप समझो, भौतिक गुण। देखो अम्ल के भौतिक गुण वैसे आपको पता होगा, ठीक है, भौतिक गुण जो आपको दिखाई देते हैं, जैसे आपको मैं फर्स्ट नंबर भौतिक गुण बताता हूं अम्ल का। अम्ल का जैसे फर्स्ट भौतिक गुण है कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं तथा आपका जल में विलीय होते हैं, तथा जल में विलीय होते हैं। तो आपको यहां जब आप स्वाद करोगे ना, इसको खाओगे तो इसका स्वाद खट्टा होगा, तो वो आप बता सकते हो कि ये अम्ल है, ठीक है। तो आप यहां से एक आपको समझ में आया इसका भौतिक गुण जो कि आपको दिख रहा है कि अम्ल क्या होता है, स्वाद में खट्टा होता है, मैंने डेफिनेशन में भी बताया, तथा जल में विलीय होता है। ये क्या होता है, जल में विलीय होता है, ठीक है। बस आपको ये समझ में आ गया, पहला आपका है ये भौतिक गुण, याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहां आप लोग दूसरा समझो कि अम्ल जो हो, होता है नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, ये भी मैंने अभी जस्ट बताया है किसमें, परिभाषा में। तो यहां आपको ये आपको फिजिकल में लिखना है, यानी कि भौतिक गुण में लिखना है, याद है, ठीक है। तो ये दोनों आप भौतिक गुण याद रखना किसका, अम्ल का, यानी कि अम्ल जो होता है लीले नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। तो यहां से आपका हो गया भौतिक गुण। अब हम लोग समझेंगे अम्लों के रासायनिक गुण, पूरा डिटेल में आपको समझना है। अब आप लोग समझ लो यहां अम्लों के रासायनिक गुण। अब अम्ल के रासायनिक गुण कौन कौन से हैं, मैं आपको कुछ रासायनिक गुण बता देता हूं। जैसे पहला आप समझो धातु के साथ अभिक्रिया। जैसे जो आपका अम्ल है वो धातु के साथ अभिक्रिया करेगी तो क्या होगा, ये आपको बताना है पहले भौतिक गुण में, ठीक है। ये आपका पहला सॉरी रासायनिक गुण है, रासायनिक गुण में तो आप लोग समझो सारी कुछ। देखो यहां आप देखो अम्ल विभिन्न सक्रिय धातु, अम्ल जो होता है विभिन्न सक्रिय धातु, जैसे आपका जिंक है, जिंक आपका एक सक्रिय धातु है, सोडियम जिसका मतलब सक्रियता ज्यादा है, क्रियाशीलता ज्यादा है, ठीक है, सोडियम यानी कि Na, मैग्नीशियम यानी कि Mg आदि से अगर ये क्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। ये क्या करता है, हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। जैसे मैं आपको एक के साथ करा देता हूं, जैसे मैं करा देता हूं आपका फेरस के साथ यानी कि आयरन के साथ, Fe, ठीक है, Fe यानी कि फेरस के साथ। तो Fe जब आपका अम्ल के साथ करेगा, अम्ल का मैंने उदाहरण दिया है, इसी में से एक अम्ल मैं ले लेता हूं। चलो मैं इसमें से ले लेता हूं HCl का, ठीक है, HCl मैं इसमें ले लेता हूं अभिक्रिया कराने के लिए। तो यहां मैं ले लूंगा HCl, ठीक है। तो HCl जब मैंने लिया तो ये हमारा है, देखो ये आपका क्या है, आयरन है, ये आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, ठीक है। नाम आप लिख लेना या फिर अभी मैं लिख दूंगा। अब यहां से Fe जो है ना Cl के साथ जुड़ जाएगा और हाइड्रोजन गैस को क्या करेगा, बाहर निकाल देगा, ठीक है। अब आप इसे कैसे जोड़ोगे मैं आपको बताता हूं। देखो Fe जो है ना Fe पे क्या होता है, इस पर टू प्लस चार्ज होते हैं। अब अगर इस पर टू प्लस चार्ज होते हैं तो हमें उनके साथ टू माइनस चार्ज भी लाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इनको उदासीन करना है। अब आप इसे उदासीन करोगे तभी आपका रासायनिक अभिक्रिया सही माना जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, Cl, लेकिन Cl पर तो एक ही माइनस होता है, तो हम क्या करेंगे, Cl2 कर देंगे। तो FeCl2 हो गया, यानी कि आपका Fe से फेरस और Cl से क्या हो गया, क्लोराइड, यानी कि फेरस क्लोराइड। अब आपको हाइड्रोजन को बाहर निकालना है। देखो हाइड्रोजन अगर बाहर निकलेगा तो अकेला नहीं निकलेगा, H केवल नहीं, H2 निकलेगा साथ में। क्या निकलेगा, H2। अब आप लोग बताओ, आप इसको बैलेंस कर लो, ठीक है। बैलेंस कैसे करोगे, देखो यहाँ Fe कितना है, वन है, इधर भी Fe one है, इधर H कितना है, दो है, इधर H एक है, इधर Cl कितना है, दो है, और इधर आपका अभिकारक में एक है। तो यहाँ अगर हम टू लगा देना तो यहाँ से H भी दो हो गया, Cl भी दो हो गया, और इधर भी आपका Cl यानी कि क्लोरीन दो है और H यानी कि हाइड्रोजन दो है। बस आपका ये बैलेंस हो चुका है। अब देखो इसका मैं नाम दे देता हूं, Fe से क्या होता है, आयरन। देखो मैं आपको सारा चीजें डिटेल में समझाता हूं कि आप लोगों का कोई कंफ्यूजन ना रहे। Fe iron, और ये मैं आपको बता दूं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, क्या है, हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक Acid यानी कि अम्ल है, ठीक है। एंड ये क्या है, FeCl2 यानी कि फेरस सल्फ, फेरस एंड आपका Cl2 से क्लोराइड, फेरस क्लोराइड, ठीक है। और ये आपका हाइड्रोजन है। यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ये हमारा पहला आपका रासायनिक गुण है, किसका, अम्ल का। चलो हम लोग देखते हैं अगला रासायनिक गुण, ठीक है। अब आप लोग दूसरा नंबर रासायनिक गुण समझो, ध्यान से समझना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। और ये सारे आपके बोर्ड एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है। जैसे धातु ऑक्साइड के साथ क्रिया, जब आप अम्ल का धातु ऑक्साइड के साथ क्रिया कराओगे तो क्या होगा, तो भाई देखो यहां जब अम्ल होता है कुछ धातु ऑक्साइड के साथ क्रिया करके लवण तथा जल बनाता है। जैसे आपके जो धातु होते हैं, धातु क्या होता है ना, अम्ल, अम्ल कुछ धातु ऑक्साइडों, कुछ धातु ऑक्साइडों के साथ क्रिया करके क्या बनाता है, लवण तथा जल बनाता है। अब कैसे, देखो ध्यान से समझना, यहां अब मैंने यहां क्या किया, धातु ऑक्साइड मैंने ले लिया, और धातु ऑक्साइड जब यहां अम्ल के साथ क्रिया करा तो अम्ल के साथ जब ये क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, इधर बनाएगा लवण प्लस जल। अब लवण प्लस जल बनाएगा। अब यहां से मैंने एक फॉर्मेट समझा दिया, फार्मूला। अब इस फार्मूले पर आप कोई भी धातु ऑक्साइड रखो और अम्ल के साथ क्रिया करा दो, भैया आपको मिलेगा लवण तथा जल ही मिलेगा। अब यहां से आपको मैं एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं, जैसे उदाहरण में समझ लो। उदाहरण में मैंने क्या लिया, मैंने लिया सी ए वो, सी ए से होता है कैल्शियम, ओ से ऑक्साइड, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड ले लिया। कैल्शियम ऑक्साइड आपका क्या है, सी ए से क्या है, आपका धातु है, और ओ ऑक्साइड है, यानी कि धातु ऑक्साइड है, सी आपका धातु है, धातु, और ओ आपका ऑक्साइड है। तो कैल्शियम आपका धातु है और ऑक्साइड यानी कि धातु ऑक्साइड है। तो इसको मैंने धातु ऑक्साइड के स्थान पर क्या लिया, मैंने लिया कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, समझ में आया।
अब हमें एक अम्ल भी लेना है। अब अम्ल मैंने आपको उदाहरण में समझाया था कि HCl, देखो HCl जो आपका होता है ना, ये आपका काफी ज्यादा अम्लीय होता है, काफी ज्यादा, ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा अम्लीय होता है, तो इसीलिए हम लोग इसको ज्यादा यूज करते हैं। और इसका नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अब हमें मिलेगा क्या, ये भी समझना है। अब देखो यहां से Ca जो है ना, Ca क्या करेगा, यहां से आपका Cl के साथ जुड़ जाएगा, Ca आपका Cl के साथ जुड़ जाएगा, तो यहां CaCl2 हो गया, CaCl2, देखो यहां आगे दो लगा हुआ है तो यहां 2Cl है, तो यहां Cl2 हो गया। अब ये कैल्शियम क्लोराइड, देखो कैल्शियम क्लोराइड जो है ना, यही आपका लवण है। देखो मैंने क्या कहा था कि लवण मिलेगा तथा जल मिलेगा, जल को बाहर निकाल दो, जो मिले वही आपका लवण हो जाएगा। अब मैंने H2O को बाहर निकाल दिया और यहां मैंने लिखा है ये सॉलिड में है, ये एक्वा रेजिया यानी कि आपका जलीय है, जलीय विलयन एक्वा है, और ये भी आपका वही है, और ये आपका लिक्विड है जल। तो यहां आप देख सकते हो, यहां हमने धातु ऑक्साइड लिया और अम्ल के साथ क्रिया कराया। अम्ल हमारा कौन सा है, HCl है, और मुझे मिला क्या, वो मिला कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड क्या है आपका, धातु ऑक्साइड है, आपका धातु ऑक्साइड नहीं, लवण है। क्या है, लवण है। हमें मिला क्या, लवण मिला, ठीक है, और तथा हमें क्या मिला, जल मिला। बस छोटा सा कॉन्सेप्ट है, आपको दूसरा भी समझ में आ गया होगा। यहां तक हम लोगों ने समझा अम्ल के बारे में, अम्ल की परिभाषा, अम्ल के भौतिक गुण और अम्ल के रासायनिक गुण। अब हम लोग समझते हैं क्षार के बारे में, ठीक है। क्षार के बारे में ध्यान से समझना काफी ज्यादा आसान है, अगर आप थोड़ा सा माइंड लगाते हो तो आपको क्षार के बारे में भी समझ में आ जाएगा। देखो क्षार के बारे में क्या है, थोड़ा सा उसी तरह है जैसे अम्ल का है। देखिए वे पदार्थ जिनका स्वाद तीक्ष्ण, तीक्ष्ण का मतलब होता है कड़वा, ठीक है, कड़वा। जैसे कुछ आपके स्वाद खट्टे होते हैं, कुछ मीठे होते हैं, कुछ कड़वे भी होते हैं, जैसे नीम की पत्ती और बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। जैसे आपका NaOH है, KOH है, देखो ये सारे कड़वे होते हैं, ठीक है, कड़वा होता है। तथा लाल, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। अब यहां एक बात समझना कि जो अम्ल होता है वो नीले लिटमस पेपर को लाल करता है, और जो क्षार है वो क्या करता है, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। मतलब एक दूसरे के क्या है, विलोम है, यानी कि उल्टा है, ठीक है। क्षार में आप याद रखना कि ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। थोड़ा सा माइंड लगाना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से हमें क्षार समझ में आ गया, यानी कि वेस, क्षार, क्षार के बारे में आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यहां से आपका क्षार का परिभाषा ये है, आपका एक सिंपल सा डेफिनेशन जो कि बहुत आसान है कि जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, क्षार कहलाता है। ये एक सिंपल सा है। लेकिन अब हम लोग समझेंगे आर्हेनियस के अनुसार। आर्हेनियस के अनुसार भी समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां आप लोग समझ लो इसमें क्या है कि अम्ल में H प्लस आयन देता था और इसमें कौन सा आयन दे रहा है, वे यौगिक जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन, हाइड्रोक्सिल आयन का मतलब होता है OH माइनस आयन, माइनस आयन है, उसमें प्लस आयन था बट इसमें क्या है, माइनस आयन है, वो आपका क्या होता है, क्षार कहलाता है। क्या कहलाता है, क्षार। तो यहां से आर्हेनियस के अनुसार अगर मैं बताऊं तो वे यौगिक जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन यानी कि OH माइनस आयन देते हैं क्षार कहलाते हैं। एक सिंपल सा डेफिनेशन और आप लोगों को काफी अच्छे से समझ में आ भी गया होगा। तो ये हमारा है क्षार की परिभाषा। अब हम लोग समझेंगे उदाहरण। उदाहरण समझ लो, उदाहरण में कुछ नहीं है। देखो उदाहरण में आप समझना, यहाँ OH जुड़ा हुआ है Na के साथ, OH जुड़ा हुआ है K के साथ, और यहाँ NH4 के साथ OH जुड़ा हुआ है, और आयन कौन सा देता है, OH माइनस आयन। तो अगर OH जुड़ा हो ना तो ज्यादातर वो आपके क्या होते हैं, क्षार होते हैं। तो यहाँ जैसे NaOH ये आपका क्या है, क्षार है, KOH ये भी क्षार है, NH4OH ये भी क्षार है। तो ये आपको एक आसान सा उदाहरण भी समझ में आ गया होगा, याद भी हो गया होगा। याद ना हुआ हो तो फिर से याद कर लो, नोट करके याद करो, लेकिन याद कर लेना, ठीक है। ये हमारा है क्या आपका उदाहरण। अब हम लोग समझेंगे भौतिक गुण, मतलब क्षार के भी भौतिक गुण हैं। जैसे हम लोगों ने अम्ल का भौतिक गुण समझा था, वैसे हम लोग समझेंगे क्षार के भौतिक गुण, ठीक है। तो क्षार का भौतिक गुण क्या है वो भी समझ लेते हैं, ठीक है। तो क्षार का भौतिक गुण यहां देखो, पहला पहला कि क्षार जल में विलेय तथा स्वाद में कड़वा होता है। ये आपको डिफिनेशन से ही पता चल गया वैसे, लेकिन ये इनके भौतिक गुण है, ठीक है। तो यहाँ आपका स्वाद का होता है, जल में विलेय होता है, मतलब जल में विलेय होता है तथा स्वाद में क्या होता है, कड़वा होता है, ठीक है। दूसरा समझो कि क्षार जो होता है लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, ये जो होता है लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, ये भी आपको पहले ही डेफिनेशन में पता चल गया। तीसरा है क्षार स्पर्श करने पर यानी कि छूने पर साबुन के समान चिकना होता है। ये आपको नई चीज समझ में आई भौतिक गुण में कि जो क्षार होता है अगर आप उसको टच करते हो, छूते हो, तो वो साबुन के समान चिकना होता है, ठीक है। साबुन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे फोर्थ नंबर चैप्टर में, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में, ठीक है। तो यहां हम लोगों को समझ में आया क्षार के आपके भौतिक गुण। अब हम लोग समझेंगे क्षार के रासायनिक गुण, मतलब सब कुछ समझने वाले हैं। क्षार के रासायनिक गुण समझ लो, यानी कि आपका Base का केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, तो समझ लो आप लोग। यहां देखो आप लोग क्षार, पहले हम लोग क्या समझेंगे, क्षार जो होता है ना, क्षार वो क्या करता है, धातु के साथ क्रिया। जैसे हम लोगों ने समझा का अम्ल का धातु के साथ क्रिया, वैसे हम लोग समझेंगे क्षार का धातु के साथ क्रिया, यानी कि धातु के साथ क्रिया कराओगे तो क्या होगा। देखो क्षार धातुओं के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। मतलब अगर आप क्षार का, मतलब ये जो क्षार है इसको आप किसके साथ क्रिया कराते हो, आपका धातु के साथ क्रिया कराते हो, तो हाइड्रोजन गैस बाहर निकालती है, यानी कि हाइड्रोजन गैस आपका मुक्त करती है, ठीक है। अब मैं एक कॉन्सेप्ट में समझ लो, यहां एक कॉन्सेप्ट में कि क्षार, क्षार को अगर आप धातु के साथ क्रिया कराए, क्षार को किसके साथ, धातु के साथ, अगर यही याद कर लो ना तो ये चीज आपको याद हो जाएगा, ये ऊपर वाला सिस्टम।
जैसे यहां आप कह सकते हो कि क्षार जो होता है धातु के साथ क्रिया करके लवण प्लस हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है, ठीक है। तो यहां से आपको ये काफी आसान लगा होगा। अब हम लोग समझने वाले हैं कि यहां मैंने एक ले लिया Zn यानी कि धातु, Zn यानी कि जिंक सॉलिड अवस्था में है, देख सकते हो। अब Zn के साथ हम लोग किसका क्रिया कराए, two N A O H, two N A O H हमारा क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ये हमारा है क्षार, ठीक है, AQ में है। अब यहां आपको क्षार और आपका धातु के साथ क्रिया हुआ तो यहां हमारा बना Na2ZnO यानी कि सोडियम जिंकेट, ये हमारा लवण है, Na2ZnO, यहां से देखो Na2, यहां से दो Na2 है, ठीक है, Na2 और यहां से Z है, Z और N यानी कि जिंक और O यहां से ले लिया। अब हमें बचा क्या यहाँ, H2, H2, ठीक है, H2 हमारा बच गया। ओके, समझ में आया। ये हमारा है आप, और ये गैस की अवस्था में है, किसकी अवस्था में, गैस की अवस्था में। तो यहां से हमें समझ में आया ये आपका हाइड्रोजन गैस बाहर निकल रहा है। तो ये हमारा है आपका एक क्षार की आपका रासायनिक गुण। अगला देखो, दूसरा नंबर क्या है, आधात्विक ऑक्साइडों के साथ क्रिया। आधात्विक ऑक्साइड यानी कि आधातु ऑक्साइड, जैसे ऑक्साइड जुड़ा हो और उसमें आधातु हो, ठीक है। जैसे मैंने क्षार कौन सा लिया, देखो क्षार और यहाँ आपका आधातु ऑक्साइड और प्लस हमारा क्या मिलेगा, उसके साथ आपका लवण मिलेगा और जल बाहर निकलेगा। अब आप समझोगे आधातु ऑक्साइड क्या होते हैं। बच्चा पार्टी आधातु ऑक्साइड भी काफी आसान होते हैं। जैसे आपको ऑक्सीजन के साथ आधातुओं को जोड़ दो। अब आधातु क्या है, आधातु को आप पढ़ोगे थर्ड नंबर चैप्टर में, ठीक है, लेकिन अभी मैं आपको समझाता हूं। यहाँ जो कार्बन लगा हुआ है ये आपका आधातु है, जिनकी आपका परमाणु क्रमांक सिक्स होता है और संयोजकता फोर होती है, ठीक है। तो ये आप और आपका कार्बन के मतलब अपर रूप भी होते हैं, सब कुछ समझेंगे आगे चलकर। तो यहाँ सबसे पहले आपको समझ में आना चाहिए कि आपका कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, तो यही हमारा हो गया आधातु ऑक्साइड, और आधातु ऑक्साइड हमारा यहाँ है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। और इसमें मैंने किसको मिलाया, इसमें मिलाया सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि आपका क्षार है, ओ एच लगा हुआ है बच्चा पार्टी, क्षार हो चुका है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्षार। अब क्षार और आपका एक प्रकार से समझ लो आधातु ऑक्साइड, इन्होंने क्रिया किया यानी कि आपका अभिक्रिया हुई तो हमें मिला क्या, कैल्शियम कार्बोनेट, जो कि एक आपका लवण है, ठीक है, और आपका जल मिला, जल आपका एच टू ओ मिला और कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए से कैल्शियम, सी ओ थ्री से कार्बोनेट यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट। देखो आसान भाषा में आप तोड़ के समझा करो चीजों को, अगर आप साथ में समझोगे सी ए सी ओ थ्री तो इसका नाम क्या होगा, लेकिन अगर इसी चीज को आप समझो सी ए, सी ए का मतलब होता है कैल्शियम और सी ओ थ्री का मतलब होता है कार्बोनेट, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट, सीधा सीधा सा जवाब है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया पूरा चीजें आपको क्षार के बारे में, क्षार का परिभाषा, क्षार के भौतिक गुण, रासायनिक गुण और उदाहरण, ये आपका हो गया अम्ल क्षार का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर।
यह आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब हम लोग समझने वाले हैं लवण के बारे में। लवण आप लोग अगर अम्ल समझ में आ गया, अम्ल और क्षार समझ में आ गया, तो लवण तो भाई ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इन्हीं दोनों से मिलकर तो लवण का निर्माण होता है। और इसी चीज को हम लोग एक अभिक्रिया के नाम से जानते हैं जिसका नाम है उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कैसे, तो मैं आपको बताता हूं। जैसे अम्ल जो होता है, अम्ल और क्षार, अम्ल क्षार जब आपस में अभिक्रिया करती हैं, मतलब जो अम्ल होती हैं, लाइक कोई भी अम्ल ले सकते हो, ठीक है, लेकिन अगर अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करती हैं तो क्या होता है, तो लवण तथा जल प्राप्त होता है। तो आपको लवण तथा जल प्राप्त होता है और यह अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। अब लवण आपको प्राप्त हुआ तो इसी को आप लवण तथा जल प्राप्त होता है, तो ये आपका लवण प्राप्त हुआ तो वो आपका लवण का भी परिभाषा हो गया। और इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। तो एक सिंपल सा डेफिनेशन है, दोनों चीजें आपका क्लियर हो गया, लवण तथा उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है। उदाहरण के लिए मैंने वही चीजें लिया है, अभी मैं आपको एक और उदाहरण के साथ समझा देता हूं। जैसे आपका HCl है, HCl के साथ आप NaOH को मिलाओगे, यानी कि HCl क्या है आपका, अम्ल है, अम्ल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और ये आपका क्षार है, ठीक है, क्षार है। और अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करी तो NaCl यानी कि नमक बना, और नमक आपका एक लवण होता है, सोडियम क्लोराइड नमक, ठीक है। और यहाँ आपका H2O यानी कि जल तो बाहर निकल ही रहा है। तो यहाँ से आपको मिल गया लवण की परिभाषा और एक छोटा सा अच्छा सा प्यारा सा रिएक्शन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। HCl जब NaOH के साथ क्रिया करता है तो क्या मिला आपको, सोडियम क्लोराइड यानी कि लवण मिला प्लस जल मिला। ये हमारा हो गया एक लवण का डेफिनेशन और एक रिएक्शन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब आप लोग एक और उदाहरण के साथ समझो, एक और उदाहरण, ठीक है। मैंने एक सिंपल सा और एक उदाहरण समझो, जैसे मैंने, अब आप लोग ये समझो, जैसे मैंने आगे क्षार ले लिया और क्षार मैंने ले लिया KOH, ठीक है। KOH तो आपको पता होगा क्या है, KOH यानी कि क्षार है और आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है। अब आप इसमें क्या मिलाओगे, अब मैंने मिला लिया इसमें HCl, HCl वही चीजें, तो HCl को मिलाया तो अब आपको क्या मिलेगा, आपको यहां से K आ जाएगा, यहां से Cl आ जाएगा, क्योंकि हमें लवण बनाना है, तो KCl एक लवण है, ठीक है, और प्लस आपका जल यानी कि H2O मिल जाएगा। अब ये भी एक सिंपल सा है, मतलब दोनों समझ सकते हो। ये आपका क्षार है, देखो चाहे आप क्षार आगे कर लो चाहे आपका अम्ल आगे कर लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करा तो आपको लवण तथा जल मिला। ये हमारा हो गया उदासीनीकरण अभिक्रिया या फिर लवण की प्रक्रिया, ठीक है। ये हमारा हो गया आपका कॉन्सेप्ट क्लियर।
अगला टॉपिक है हमारा सूचक, ठीक है, सूचक के बारे में समझने वाले हैं। देखो ये आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो अब आप लोग इसका पहले डिफिनेशन समझो। जैसे अम्ल, जो आपका अम्ल होता है तथा क्षार होता है, सूचक वे पदार्थ हैं। अम्ल तथा क्षार सूचक वे पदार्थ हैं जिनका अम्लीय विलयन में एक रंग तथा क्षारीय विलयन में दूसरा रंग होता है। मतलब सूचक जो होता है उसका अम्लीय विलयन में दूसरा रंग होता है तथा क्षारीय विलयन में दूसरा रंग होता है, ठीक है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण के साथ समझाता हूं, यहां आप लोग उदाहरण समझो। जैसे मिथाइल ऑरेंज है, मिथाइल ऑरेंज एक नारंगी सूचक, एक नारंगी रंग का रंजक है, ठीक है। यानी कि मिथाइल ऑरेंज एक क्या है, नारंगी रंग का रंजक है। अब ये नारंगी रंग का है, लेकिन अगर हम इसे अम्ल में डालेंगे तो इसका दूसरा रंग हो जाएगा, और क्षार में अगर आप डालोगे तो क्या हो जाएगा, दूसरा रंग हो जाएगा। जैसे जब हम मिथाइल ऑरेंज की एक बूंद अम्लीय विलयन में मिलाई जाती है, यानी कि जब आप मिथाइल ऑरेंज का एक बूंद, यानी कि मिथाइल ऑरेंज की एक बूंद अम्लीय विलयन में मिलाई जाती, तब क्या होता है, विलयन का रंग लाल हो जाता है। मतलब जब हम नारंगी है, मतलब आपका मिथाइल ऑरेंज नारंगी है, लेकिन अगर आप अम्ल को मिलाओगे तो उसका रंग क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। तथा या फिर क्षारीय विलयन में मिलाने पर इसका रंग पीला हो जाता है। तो ये आपको समझ में आया कि ये मतलब एक सूचक है, लेकिन इसका अम्लीय विलयन में एक अलग रंग होता है और क्षारीय विलयन में एक अलग रंग होता है। जैसे मैंने मिथाइल ऑरेंज को लिया और ये नारंगी रंग का है और अम्ल में मिलाया गया तो ये लाल रंग का हो गया, और क्षार में मिलाया गया तो यही चीजें पीला रंग का हो गया, ठीक है। तो यहाँ मैंने एक छोटा सा कॉन्सेप्ट भी लिख दिया है। जैसे यहाँ आप लोग देख सकते हो कि मिथाइल ऑरेंज, जो आपका मिथाइल ऑरेंज होता है उसमें जब आप अम्लीय विलयन में मिलाओगे तो उसका रंग लाल हो जाएगा, और जब आप मिथाइल ऑरेंज में क्षारीय विलयन मिलाओगे तो इसका रंग पीला हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा, काफी आसान सा है। यहाँ आप लोगों को ये चीजें बिल्कुल आसान से समझ में आ गया होगा कि मिथाइल ऑरेंज अम्लीय विलयन में लाल हो जाता है और क्षारीय विलयन में आपका पीला हो जाता है, ठीक है। अगला टॉपिक है फिनोफ्थलीन। फिनोफ्थलीन के बारे में थोड़ा सा समझ लो। ये भी एक आपका रंगहीन पदार्थ है, मतलब इसका भी रंग अलग अलग होता है। जैसे फिनोफ्थलीन एक रंगहीन पदार्थ है, मतलब इसका रंग कोई नहीं होता, रंगहीन होता है, ठीक है, इसका कोई कलर नहीं होता है। लेकिन अम्लीय विलयन में तो रंगहीन रहता है, लेकिन जब हम इसमें अम्लीय विलयन मिलाते हैं तो ये तो रंगहीन रहता है, कलर में कोई चेंजेस नहीं होता है। लेकिन आगे क्या होता है, जब फिनोफ्थलीन की एक बूंद क्षारीय विलयन में मिलाने पर इसका रंग यानी कि विलयन का रंग लाल हो जाता है। लेकिन जब हम अम्ल में मिला, अम्ल में मिलाते हैं तो रंगहीन रहता है, लेकिन जब क्षारीय विलयन में मिलाते हैं तो इसका रंग लाल हो जाता है। जैसे मैं आपको यहां बता दूं, फिनोफ्थलीन प्लस अम्लीय विलयन इक्वल टू आपका हो जाएगा रंगहीन, लेकिन जब हम फिनोफ्थलीन में क्षारीय विलयन मिलाते हैं तो हमारा लाल हो जाता है, ठीक है। ये आपका हो गया फिनोफ्थलीन और सूचक के बारे में, ठीक है, ये आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलो हम लोग देखते हैं अगला टॉपिक।
अगला टॉपिक है जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पीएच मान, यानी कि पीएच मान और पीएच मान की परिभाषा, ठीक है। पीएच मान की परिभाषा सारी चीजें समझेंगे। देखो सबसे पहले आप समझो पीएच की परिभाषा, यानी कि पीएच जो होता है उसका परिभाषा क्या होता है, ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो पीएच जो होता है, पीएच, पीएच यानी कि आपका पीएच एक स्केल होता है पटरी की तरह। तो क्या होता है कि अम्लों एवं क्षारकों के जलीय विलयन, जैसे अम्ल होता है और क्षार होता है, इनके जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता मापने की इकाई है। मतलब आप ये समझो कि पीएच जो होता है वो हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता मापता है, और किसमें, अम्लीय तथा क्षारीय विलयन में, ठीक है। पीएच माप जो होता है वो पीएच अम्लों एवं क्षारकों के जलीय विलयन में क्या करता है, हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कितना है मापने की एक इकाई है। किसी विलयन का पीएच मान उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन सांद्रण के व्युत्क्रम का लघु गुणक होता है। एक आप लोगों का फार्मूला है pH equal to minus log and H plus ion, ठीक है। ये आपका एक छोटा सा चीज आपको समझ में आ गया, ये आपका एक आपका क्या है सूत्र है, ठीक है, फार्मूला। अब ये समझो कि पीएच कैसे, यानी कि पीएच पैमाना, पैमाना क्या मापता है, पीएच पैमा, आपका पैमाना क्या मापता है। देखो पीएच पैमाना अम्लों एवं क्षारकों के जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता में प्रयुक्त होता है। जैसे यहां आप लोग समझो, ये आपका एक पीएच पैमाना है, जीरो, फिर वन है, फिर टू है, फिर थ्री है, फिर फोर है, ऐसे जीरो से लेकर फोर्टीन तक गया है, ठीक है, यानी कि फोर्टीन तक। अब इससे आप कैसे मापोगे, जैसे यहां जीरो एंड जीरो से आप सेवन तक समझो, जीरो से यहां तक, फिर आप यहां से फोर्टीन तक समझो। अब आपका जीरो से यहां सिक्स तक, सिक्स के यानी कि सेवन के नीचे समझो, सेवन के नीचे, ठीक है, आपका अम्लीय गुण होता है और जिनका स्वाद खट्टा होगा, ठीक है। अम्लीय गुण का मतलब है जितना आप जीरो के मतलब एक दो, इसका जो मतलब एक दो जो जिसका मतलब वो होगा क्या पीएच वैल्यू, वो इतना ज्यादा खट्टा होगा कि आप उसे खा नहीं सकते हो जल्दी, ठीक है। और सेवन तो आपका उदासीन होता है, जैसे आपका वाटर है, ठीक है, ये आपका उदासीन है, ये उदासीन। सात जिसका पीएच मान क्या होता है, सेवन होता है, सेवन पीएच मान वाला आपका उदासीन होता है। और सात से नीचे आपका क्या होता है, अम्लीय होते हैं। और सात के ऊपर आपका क्षारीय गुण होते हैं, मतलब कड़वा होता है, क्षारीय गुण। तो सात के ऊपर आपका क्या होगा, वो आपका क्षारीय होगा, और सात के नीचे आपका अम्लीय होगा, और जो सात होगा ना वो आपका क्या होगा, उदासीन। सात वाला क्या कोई मतलब स्वाद नहीं होता, जैसे आप पानी लो, पानी का कोई स्वाद होता है नहीं होता, तो इसलिए आपका सात जो वैल्यू होती है वो पानी की होती है, उदासीन होता है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ विलयन का पीएच मान बता देता हूं, जैसे विलयन है और पीएच वैल्यू है। पीएच मान सिरका, सिरका का पीएच मान कितना होता है, फोर होता है, कितना, फोर। नींबू का रस, नींबू का रस का पीएच मान 2.5 होता है। देखो 2.5 है, लेकिन नींबू का रस कितना ज्यादा खट्टा होता है, इसलिए इसकी वैल्यू मतलब सात से जितना ज्यादा कम होता जाएगा वो बहुत ज्यादा खट्टा होता जाएगा। दूध, दूध का पीएच मान 6.5 होता है, इसलिए ना तो ये ज्यादा कड़वा होता है ना ही ज्यादा खट्टा होता है, थोड़ा मीठा टाइप का होता है। रक्त, रक्त का पीएच मान आपका कितना होता है? 7.4, 7.4। और अमाशय का रस, ठीक है, अमाशय का रस, अमाशय के रस का पीएच मान कितना होता है? अमाशय का रस का पीएच मान 1.4। भाई अमाशय का रस का पीएच मान 1.4 होता है। अब आप सोच सकते हो आपके पेट के अंदर इतना ज्यादा पीएच मान है कि मतलब आप समझ सकते हो तेजाब का जितना पीएच मान होता है, तो क्या आपके अंदर वो हानि नहीं पहुंचाता? नहीं। कैसे? क्योंकि उसके ऊपर एक झिल्ली होती है, श्लेष्मिका झिल्ली, तो वो उससे रक्षा करता है। देखो आपके अंदर बहुत सारी रक्षा करने के लिए बहुत सारी चीजें बनी हुई हैं, तो ये थोड़ा आप लोग इन सबको जरूर याद कर लेना, ये सारी चीजें हो सकता है कि पूछा जाए, ठीक है, कहीं ना कहीं। तो चलो अब हम लोग देखते हैं अगला टॉपिक, ठीक है। तो अगला टॉपिक है हमारा व्यंजक चूर्ण यानी कि ब्लीचिंग पाउडर। देखो ब्लीचिंग पाउडर का हम लोग समझेंगे रासायनिक गुण, रासायनिक नाम, अणुभार, बनाने की विधि, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग, सब कुछ, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लॉन्ग में पूछा जाता है इससे रिलेटेड क्वेश्चंस। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि आपका जो व्यंजक चूर्ण होता है, ठीक है, इसका रासायनिक नाम क्या होता है। तो इसका रासायनिक नाम सबसे पहले समझ लो, सबसे पहले अणुसूत्र समझो तो उसके अकॉर्डिंग आप रासायनिक नाम भी निकाल सकते हो। अणुसूत्र आपका होता है C A O C L two, C A O C L two. अब सी ए से क्या होता है? कैल्शियम। सी ए से क्या होता है? कैल्शियम। ओ से ऑक्सीजन, लेकिन यहाँ ऑक्सी लगा देना, ऑक्सी। और सी एल टू से क्लोराइड, यानी कि आपका सूत्र से आप इसका नाम पता कर सकते हो, कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड। क्या होता है? Calcium oxy chloride. तो यहां से आपको पता चल गया कि व्यंजक चूर्ण का जो आपका नाम होता है वो कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड होता है और अणुसूत्र जो होता है सी ए ओ सी एल टू। और यहाँ आपका अणुभार होता है एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस यहाँ से आप निकाल सकते हो, जैसे कैल्शियम है, ऑक्सीजन है और सी एल टू है, ठीक है, इनका दो गुना करके, जैसे आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक एट होता है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, इसका दो गुना लगभग सोलह कर दोगे, ठीक है, ऐसे आप इसका अणुभार निकाल सकते हो। परमाणु क्रमांक का दो गुना हो करके आप इसको जोड़कर निकाल सकते हो। बनाने की विधि यानी कि जो आपका व्यंजक चूर्ण कैसे बनाया जाता है, देखो एक आसान तरीके से समझा रहा हूं, ऐसा कोई नहीं बताएगा, ठीक है। देखो आपका व्यंजक चूर्ण का निर्माण शुष्क बुझे हुए चूने, जो आपका शुष्क बुझा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना का फार्मूला क्या होता है, देखो आपका सी ए वो यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड ये आपका नहीं बुझा हुआ चूना होता है, ठीक है। और बुझे हुए चूनों को आप क्या करोगे, सी ए वो, ठीक है, एंड एच का होल ट्वाइज, ये आपका हो गया बुझा हुआ चूना।
ठीक है, पर चूने पर आपका क्लोरीन यानी कि Cl2 की क्रिया द्वारा किया जाता है, मतलब आपको मिल जाएगा जब कब, जब आप शुष्क बुझे हुए चूने पर Cl2 की क्रिया कराओगे तब। जैसे यहाँ आपका सी ए ओ एच का होल ट्वाइस है, सी ए से कैल्शियम और ओ एच यानी कि ओ एच का होल ट्वाइस से हाइड्रोक्साइड यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। जब इसमें आप Cl2 का अभिक्रिया कराओगे यानी कि क्लोरीन की अभिक्रिया कराओगे तो आपको सी ए वो सी एल टू मिला, यानी कि यहाँ से एक सी ए ओ सी ए मिल गया, यहाँ से एक वो मिल गया और यहाँ से सी एल टू, तो यहाँ से आपको मिल गया विरंजक चूर्ण। यही तो होता है विरंजक चूर्ण का फार्मूला। और एच टू ओ मिल गया, क्या मिल गया, एच टू ओ यानी कि आपका जल। तो यहाँ से आपको क्या मिल गया, यहाँ से आपको बनाने की विधि पता चल गया कि जब आपको विरंजक चूर्ण का अगर निर्माण करना है तो हमें शुष्क बुझे हुए चूने में क्लोरीन प्रवाहित करना पड़ेगा। बस इतना आपको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। ये हमारा हो गया आपका बनाने की विधि। ये रिएक्शन जरूर याद रखना, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। इस रिएक्शन से आप ये भी बना सकते हो। जैसे यहाँ आपका शुष्क बुझे हुए चूने पर जब हम क्लोरीन प्रवाहित करेंगे तो हमें विरंजक चूर्ण का निर्माण होगा तथा जल बाहर निकलेगा। तो ये हमारा हो गया एक अच्छा सा बनाने की विधि। अब हम लोग समझेंगे भौतिक गुण। देखो भौतिक गुण इसके कौन कौन से होते हैं। भौतिक गुण नंबर फर्स्ट, यह हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है। देखो आपका जो विरंजक चूर्ण होता है ये हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है, हल्का पीला होता है। दूसरा, यह लाल, मतलब सॉरी, यह जल में अल्प विलेय होता है, मतलब बिल्कुल से नहीं घुल जाता, अल्प विलेय होता है, मतलब जल में क्या होता है, अल्प विलेय। अल्प विलेय का मतलब हल्का विलेय होता है, ठीक है। और तीसरा है, इसका जलीय विलयन दुधिया होता है। इसका जो जलीय विलयन का रंग है वो दुधिया रंग का होता है, जैसे दूध होता है ना, तो उसी प्रकार से इसका जलीय विलयन में अगर इसे हम घोलते हैं तो इसका जलीय विलयन दुधिया होता है, ठीक है। रासायनिक गुण यानी कि केमिकल प्रॉपर्टीज समझो। जैसे पहला रासायनिक गुण समझो, पहला यानी कि गर्म, यानी कि गर्म जल के साथ क्रिया, यानी कि गर्म जल से क्रिया। जब आप इसका आप गर्म जल के साथ क्रिया करोगे तो क्या होगा, विरंजक चूर्ण को जल में विलय करने पर यानी कि जल में विलय कर गर्म करने पर क्लोरीन गैस मुक्त होता है, क्लोरीन गैस मुक्त होता है। जैसे क्लोरीन गैस कैसे मुक्त होगा, यहाँ आपका विरंजक चूर्ण है यानी कि सी ए ओ सी एल टू, ठीक है, विरंजक चूर्ण, और इसमें आप जल यानी कि आपका डेल्टा का चिन्ह है गर्म जल, ठीक है, गर्म हो रहा है, तो जब आप इसमें जल, ये आपका विरंजक चूर्ण है सी ए ओ सी एल टू, इसमें आप जल प्रवाहित किया, ठीक है, तो आपको सी ए ओ एच का whole two H plus C L two यानी कि क्लोरीन गैस बाहर निकल रही है। ये आपका पहला एंड आपका इंपॉर्टेंट क्या है, रासायनिक गुण है, ठीक है। तो ये आप समझ लेना। और आपके मतलब उसमें पूछा जाता है क्या होता है जब विरंजक चूर्ण, जो आपका विरंजक चूर्ण को गर्म किया जाता है, यानी कि विरंजक चूर्ण को गर्म जल के साथ क्रिया कराई जाती है, तो ऐसे में आप जरूर याद रखना, ठीक है। तो ये हमारा हो गया आपका रासायनिक गुण नंबर फर्स्ट। अब हम लोग समझेंगे सेकंड नंबर रासायनिक गुण। सेकंड नंबर रासायनिक गुण यहाँ समझो, यह तनु अम्ल के साथ क्रिया करके क्लोरीन गैस निकालती है। अगर आप इसका तनु अम्ल यानी कि अम्ल के साथ क्रिया करोगे तो क्लोरीन गैस बाहर निकलेगी। जैसे यहाँ आप समझ लो, यहाँ आप सी ए ओ सी एल टू आपका विरंजक चूर्ण है, H two S O four आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है। जब इसका आप क्रिया कराओगे, दोनों का कंबाइन कराओगे, अभिक्रिया कराओगे तो आपको उत्पाद में मिलेगा C A S O four plus H two O plus C L two. यहाँ देख सकते हो क्लोरीन गैस बाहर निकल रही है, ठीक है। यहां से आपको ये समझ में आ गया। अब आप समझो उपयोग। उपयोग का मतलब है इनका हम उपयोग क्या किस चीज में करते हैं। तो पहला उपयोग समझो जीवाणुनाशक के रूप में, यानी कि जीवाणुनाशक के रूप में। दूसरा है क्लोरोफॉर्म बनाने में, यानी कि क्लोरोफॉर्म बनाने में हम लोग विरंजक चूर्ण का ही प्रयोग करते हैं। और पेयजल को जीवाणु रहित बनाने में, यानी कि पीने वाला जल है उसमें से जीवाणु को मारने के लिए, और अभिकारक के रूप में, यानी कि अभिकारक के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो यहां से आपका विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम, अणुसूत्र, अणुभार, बनाने की विधि, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग, सब कुछ मैंने बता दिया। यहां से अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आपको छोड़कर नहीं आना है, नोट कर लो, ठीक है। अब हम लोग समझेंगे बेकिंग सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा या खाने वाला सोडा के बारे में। बेकिंग सोडा को समझ लो, ठीक है, बेकिंग या फिर खाने वाला सोडा। देखो इसका सबसे पहले हम लोग क्या समझेंगे, रासायनिक नाम, ठीक है। रासायनिक नाम क्या होता है, सबसे पहले आप अणुसूत्र समझो, N A H C O three, N A H C O three. अब N A से क्या होता है सोडियम, H से क्या होता है बाई, और सी ओ थ्री से क्या होता है कार्बोनेट, यानी कि सोडियम बाई कार्बोनेट हो गया इसका क्या आपका रासायनिक नाम। अणुभार आपका होता है 84, 84 आपका अणुभार होता है, ठीक है। यहां से अणुभार भी आपको समझ में आ गया। अब आप समझो यहां से बनाने की विधि, क्या समझोगे बनाने की विधि। देखो सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि N A H C O three का निर्माण सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट का फार्मूला क्या होता है N A two C O three, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट यानी कि N A two C O three के संतृप्त जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर इसका प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है आपको? सोडियम कार्बोनेट। यानी कि आपको अगर सोडियम बाइकार्बोनेट प्राप्त करना है तो सोडियम कार्बोनेट आप में आप क्या करोगे कि जलीय विलयन में, जल भी साथ में हो, CO2 gas प्रवाहित करोगे तो आपको मिलेगा क्या, आपका बेकिंग सोडा मिलेगा, खाने वाला सोडा। जैसे यहां मैं आपको समझा देता हूं एग्जाम्पल के साथ। जैसे यहां आप समझो Na2CO3, Na2CO3 क्या है आपका सोडियम कार्बोनेट है, यानी कि Na2 से, यानी कि Na2 से हो गया सोडियम, CO3 से गया कार्बोनेट, और CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, H2 यानी कि जल। इन सबको जब आप कंबाइन करोगे ना तो आपको सोडियम बाइकार्बोनेट मिलेगा। और सोडियम बाइकार्बोनेट आपका क्या है, two N A H C O three, two N A H C O three ये आपका है सोडियम बाइकार्बोनेट, और ये आपका है बेकिंग या फिर खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा या फिर खाने वाला सोडा। तो बनाने की विधि में आपको कुछ नहीं समझना है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर सोडियम बाइकार्बोनेट का निर्माण होता है, या फिर खाने वाले सोडा का निर्माण होता है, या फिर बेकिंग सोडा का निर्माण होता है, ठीक है। अब आप लोग आगे समझो भौतिक गुण। भौतिक गुण में आप समझ लो, भौतिक गुण में नंबर फर्स्ट, नंबर फर्स्ट भौतिक गुण समझ लो।
कि सोडियम बाइकार्बोनेट सफेद रंग का क्रिस्टलीय पदार्थ है या फिर सफेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस है। कौन? आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। और दूसरा है यह जल में अल्पविलीय है, मतलब ये जो होता है ना जल में अल्पविलीय होता है, ये तो आपको समझ में आ गया। तीसरा है इसका जलीय विलयन अम्लीय होता है, मतलब इसका जलीय विलयन अम्लीय होता है क्योंकि इसमें H यानी कि हाइड्रोजन आयन है, इसलिए ये क्या होता है, इसका जलीय विलयन अम्लीय होता है, ये याद रखना। तो ये आपके तीन भौतिक गुण हैं, काफी आसान सा है और आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब रासायनिक गुण समझेंगे। रासायनिक गुण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। पहला जल अपघटन, यानी कि जल अपघटन का अर्थ है इसमें आप जल से अभिक्रिया कराओ। जब आप इसमें जल से अभिक्रिया कराओगे तो सोडियम बाइकार्बोनेट का जल अपघटन होने पर क्षारीय विलयन का निर्माण होता है। जब आप सोडियम बाइकार्बोनेट सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि NaHCO3 का जल अपघटन कराओगे तो आपको क्या मिलेगा, क्षारीय विलयन का निर्माण होगा। ठीक है, तो समझ लो जल के साथ क्रिया, जैसे NaHCO3 यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट प्लस जल यानी कि H2O, और ये आपका डबल हैंडेड रिएक्शन है, तो NaOH है यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला, यानी कि आपका क्या है, क्षारीय है, क्षार है, और H2CO3 यानी कि कार्बोनिल अम्ल मिला, ठीक है, कार्बोनिल अम्ल। तो ये हमारा हो गया पहला रासायनिक गुण किसका, बेकिंग सोडा का। ठीक है, बेकिंग सोडा का पहला रासायनिक गुण आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरा रासायनिक गुण समझो, अम्लों के साथ क्रिया। अम्ल के साथ क्रिया करेगा तो क्या बनेगा, यह तनु अम्लों के साथ क्रिया करके लवण तथा कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का निर्माण करता है। लवण तथा कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का निर्माण करता है। अब समझो जैसे two N A H C O three, two N A O C O three यानी कि ये आपका क्या है, आपका आ, वही है बेकिंग सोडा। ठीक है, अब इसका आप अम्ल के साथ क्रिया कराओगे यानी कि H two S O four यानी कि आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है। अब इसके साथ अगर ये क्रिया करेगा तो N A two S O four बनाएगा यानी कि सोडियम जिंकेट, ठीक है, सोडियम सल्फेट, सल्फेट है, ठीक है, एस ओ फोर है, सल्फेट है। तो और आपका जल यानी कि टू एच टू ओ बाहर यानी कि जल है, और आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस यानी कि टू सी ओ टू, ठीक है, यानी कि आपका कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू और आगे आपका दो मॉलिक्यूल्स हैं, ये आपका बाहर निकलेगा। ये आपको समझ में आया अम्लों के साथ क्रिया। जब आपका ये अम्ल के साथ क्रिया करा, जैसे आपका बेकिंग पाउडर है यानी कि बेकिंग सोडा है N A H C O three और ये plus H two S O four के साथ क्रिया करेगा तो आपका सोडियम सल्फेट यानी कि एन ए टू आपका सोडियम एस ओ फोर से सल्फेट और जल और आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलेगा। ये हमारा हो गया। अब देखो उपयोग आप समझ लो। उपयोग का मतलब इसका उपयोग किसमें किया जाता है, पहला प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, दूसरा है आपका अमाशय की अम्लता दूर करने में, जैसे अमाशय में ज्यादा अम्ल हो गया तो इसको खाने से अमाशय में अम्लता दूर हो जाती है। चर्म रोगों के निदान में यानी कि चर्म रोग जिनको हो उसको अच्छा करने में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये आपका हो गया पूरा बेकिंग पाउडर यानी कि बेकिंग सोडा, खाने वाली सोडा का सारा कुछ, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, उपयोग सब कुछ, ठीक है, एंड आपका ये समझ में आ गया। तो अब हमारा है धावन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा, जिससे आप लोग अपना कपड़ा धोते हो, ठीक है, जिसे आप लोग निरमा कहते हो ना, धावन सोडा, धोने वाला सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा। अब आप लोगों को समझा, समझना है। देखो रासायनिक नाम सबसे पहले समझ लो, सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट और आपका अणुसूत्र जो होता है वो होता है N A two C O three into ten H two O. क्या होता है? N A two C O three into ten H two O और अणुभार जो होता है दो सौ छियासी, कितना होता है? दो सौ छियासी, ठीक है। यह आपका हो गया धावन सोडा का आपका रासायनिक नाम, अणुसूत्र और अणुभार। ये सारी चीजें आप याद रखना, छोटा-छोटा चीज है, ठीक है। और आप लोगों को अब निर्माण समझना है, निर्माण की विधि। सोडियम कार्बोनेट, जो आपका सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट के पुनः क्रिस्टली, आपका क्रिस्टलीकरण, क्रिस्टलीकरण का मतलब है जल से क्रिया कराना, क्रिस्टलन करना, ठीक है। तो क्रिस्टलीकरण से धोने का सोडा प्राप्त होता है। मतलब जो आपका सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट का जब आप पुनः क्रिस्टलीकरण करोगे तो आपको धोने का सोडा प्राप्त होगा। जैसे मैं आपको यहां समझा देता हूं, जैसे आपका सोडियम कार्बोनेट का फार्मूला होता है N A two C O three, N A two C O three आपको यहाँ टेन एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि पानी का दस, दस आपका मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि आपको एक पानी नहीं लेना है, दस आपको पानी लेना है। और यहाँ आपका जल है, ठीक है, जल। अब आपको पूरा मिलेगा आपका N A two C O three into ten H two O, यानी कि यही आपका धोने वाले सोडा है, धोने वाला सोडे का फार्मूला यही है। तो आपका सोडियम कार्बोनेट के साथ आप टेन एच टू ओ के साथ पानी को लेकर आप क्रिया करा दो, आपको धोने वाला सोडा मिल जाएगा। ये काफी आसान सा मैंने निर्माण की विधि बताया है, ठीक है, और आपको सबसे सटीक मैंने बताया है। भौतिक गुण समझ लो, भौतिक गुण नंबर फर्स्ट, सोडियम कार्बोनेट यानी कि N A two C O three सफेद रंग का क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है, सफेद रंग का होता है, क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है, तो ये वैसे भी सफेद ही रंग का होता है, आप लोगों को पता होगा। तो ये सफेद रंग का एक क्रिस्टलीय पदार्थ है। ये आपको पहला भौतिक गुण समझ में आ गया होगा, जो कि काफी आसान सा है और आप लोग देखकर भी बता सकते हो। दूसरा, यह जल में विलय होने के बाद पर्याप्त ऊष्मा उत्सर्जित करता है। मतलब जब इसे हम जल में डाल देते हैं और यह जल में घुल जाता है तो पर्याप्त ऊष्मा भी उत्पन्न करता है, ठीक है। जब आप ये जो आपका धोने वाला सोडा है यानी कि वॉशिंग सोडा, उसे आप जब पानी में डाल देते हो तो थोड़ा ऊष्मा भी उत्पन्न करता है। जैसे आप जब कपड़े धोते हो तो आपका हाथ कहीं कटा रहता है तो वो जलने लगता है, यानी कि आपका जलने लगता है जब उसमें डालते हो, तो वही कारण है, ठीक है, कि इसमें से ऊष्मा उत्पन्न होती है। अब आप लोग समझो रासायनिक गुण। रासायनिक गुण मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं, ठीक है। रासायनिक गुण जैसे VA, आपका VaCl2 है, यानी कि VA आपका और Cl2 से क्रिया, तो यह VaCl2 से क्रिया करके VaCO3 में बदल जाता है। जैसे BaCl2 है और Na2CO3, देखो अगर आप इस चीज को ये लेकर अभिक्रिया नहीं कराना है, टेन एच टू ओ को नहीं लेना है, ठीक है, आपको इसको बाहर छोड़ देना है। ये तो एक प्रकार से पानी की मात्रा को बढ़ा दिया गया है। मेन आपका है Na2CO3 ही, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट, वैसे भी इसका नाम सोडियम कार्बोनेट ही है, ठीक है। तो यहाँ आपका Na2CO3 लोगे और यहाँ BaCO3 बन जाएगा और टू NaCl बन जाएगा। ये हमारा पहला रासायनिक गुण है जो कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।
अब हम लोग समझेंगे इसका उपयोग। उपयोग समझ लेते हैं। उपयोग हम लोग समझेंगे फर्स्ट नंबर, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में। जैसे आपको उपयोग ना याद हो तो ये एक उपयोग सभी में कॉमन है, चाहे आपका बेकिंग पाउडर है, चाहे धोने वाला सोडा हो, चाहे आपका व्यंजक चूर्ण हो, सब में आपका प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में यह आपका एक कॉमन है, सभी में लिख सकते हो, ठीक है। प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में यह सभी में लिख सकते हो। दूसरा है आग बुझाने के यंत्रों में। आग बुझाने के यंत्रों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसको हम आग बुझाने के लिए प्रयोग करते हैं धावन सोडा का। और जल की कठोरता दूर करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। जल की कठोरता दूर करने में भी हम लोग धावन सोडा का प्रयोग करते हैं। चौथा है कपड़े धोने में। कपड़े धोने में इसका प्रयोग कर, किया जाता है। घर को साफ करने में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सब कुछ में इसका प्रयोग किया जाता है जो जो मैंने बताया। प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, आग बुझाने में, जल की कठोरता दूर करने में, कपड़े धोने में इसका प्रयोग किया जाता है। ये हमारा हो गया उपयोग, यानी कि आपका धावन सोडा का उपयोग। अब हमारा अगला टॉपिक जो है, अगला टॉपिक हमारा है प्लास्टर ऑफ पेरिस। देखो प्लास्टर ऑफ पेरिस आपका इंपॉर्टेंट है, याद रखना। प्लास्टर ऑफ पेरिस आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस सबसे पहले समझो रासायनिक नाम। रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट हेमी हेमीहाइड्रेट। काफी हार्ड नाम है, पूछ सकता है बोर्ड एग्जाम में। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट और अणुसूत्र होता है C A S O four into half H two O, यानी कि यहाँ हाफ एच टू ओ लेना है, यही आपके लिए मुश्किल हो जाता है। हाफ एच टू ओ याद रखना, ठीक है। एंड अणुभार होता है आपका 136, यानी कि 136 आपका अणुभार होता है। अब ये आपको समझ में आया प्लास्टर ऑफ पेरिस का पूरा रासायनिक नाम, अणुसूत्र, अणुभार। अब बनाने की विधि समझेंगे। बनाने की विधि में जैसे जिप्सम को, जो आपका जिप्सम होता है, जिप्सम में आपका हाफ मॉलिक्यूल्स की जगह क्या होता है, टू, दो आपके जल के अणु होते हैं, दो, ठीक है। तो जिप्सम को 120 डिग्री सेल्सियस ताप, कितना, 120 डिग्री सेल्सियस, कहीं कहीं ज्यादा कम भी लिखा रहता है, कोई दिक्कत नहीं, पर गर्म किया जाता है तो निर्जलीकरण के द्वारा प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है। अगर आप जिप्सम को 120 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करोगे तो आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलेगा। ये आपका है, ठीक है, आपका क्या है, आपको बनाने की विधि है। ओके, अब हम लोग एक रिएक्शन समझ लेते हैं। रिएक्शन समझो, जैसा जिप्सम है C S O four into two H two O, ये आपका जिप्सम है। जिप्सम का फार्मूला में केवल यहाँ टू लगा दिया जाता है बस, और इसको हम 120 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे। 120 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने पर यहाँ केवल हाफ एच टू ओ ले लो, मतलब आप प्लास्टर ऑफ पेरिस में हाफ एच टू ओ जोड़ लो और जितना आपका पानी है उसको बाहर निकाल दो। जैसे आपका, आ, आपका C S O four into half H two O आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस मिल गया, और प्लस थ्री यानी कि three upon two H two. अब कैसे हम समझेंगे, देखो यहाँ आपका वन अपान टू है और यहाँ आपका थ्री अपान टू है, दोनों को जोड़ोगे फोर अपान टू हो जाएगा, और ये हमारा टू यानी कि दो मॉलिक्यूल्स इधर पानी के हैं। तो इसी चीज को मैंने दो चीजों में बांट दिया, एक तो हाफ और एक थ्री बटे टू। ये आपका मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस में जोड़ दिया, इसको मैंने बाहर निकाल दिया, ठीक है। यानी कि C S O four into half H two आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस है और प्लस आपका थ्री बटे टू यानी कि आपका three upon two H two O आपका बाहर निकल गया पानी, ठीक है। ये आपका बनाने की विधि है। अब आपका भौतिक गुण समझो। भौतिक गुण में फर्स्ट है आपका यह सफेद रंग का चूर्ण है, मतलब ये सफेद रंग का चूर्ण होता है। जैसे आप देखे हैं जैसे जब हड्डी टूट जाती है ना तो वहां प्लास्टर जो किया जाता है वो यही होता है, और वो किस रंग का होता है, सफेद रंग का होता है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस जल में अल्पविलीय है और ये अल्पविलीय होता है। अगर ये पूरी तरह से विलीय हो जाए तो गायब हो जाएगी, तो इसीलिए वो अल्पविलीय होता है, ठीक है, मिट्टी के तरह लगभग। अब रासायनिक गुण समझ लो। रासायनिक गुण में पहला जल के साथ क्रिया, यानी कि जब आप इसका जल के साथ क्रिया कराओगे तो जल के साथ जब आप इसका क्रिया कराओगे तो इसकी जल से अभिक्रिया कराने पर जिप्सम का निर्माण होता है। सही बात है, अगर आप इसका जल से क्रिया कराओगे तो जिप्सम का निर्माण होगा ही। क्यों? क्योंकि आप लोगों को पता है यहाँ रिएक्शन में देखो, यहाँ जब आप यहाँ जिप्सम में जल जोड़ रहे हो तो आपको यही मिलेगा। इसी चीज को उल्टा कर दो इस रिएक्शन को, जैसे यहाँ C S O four into half H two O plus three बटे टू एच टू ओ, और इस चीज को जब आप देखो यहाँ एच टू ओ के कितने मॉलिक्यूल्स हैं, थ्री अपान टू, और हमारा जिप्सम है C S O four into half H two O, तो आप इसको जब मिलाओगे तो आपको जिप्सम मिलेगा, जिप्सम, ठीक है, आपको क्या मिलेगा, जिप्सम। और ये आपका है बच्चा पार्टी प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, जिप्सम मिला C S O four into H two H two O, two H two O, ठीक है, जिप्सम में टू एच टू होता है। तो ये हमारा हो गया रासायनिक गुण। अब हम लोग समझेंगे इसका उपयोग। उपयोग समझने के लिए थोड़ा सा समझना, देखो शल्य चिकित्सा में प्लास्टर के रूप में, जैसा मैंने बताया है कि डॉक्टर इसका प्लास्टर के रूप में प्रयोग करते हैं, तो शल्य चिकित्सा में, शल्य चिकित्सा में प्लास्टर के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, प्लास्टर के रूप में। दूसरा है सांचे और मॉडल बनाने में। सांचे या मॉडल, जैसे मूर्तियां होती हैं, मूर्तियां जिससे खेलते हैं बच्चे, वो भी इसी चीज का प्रयोग से बनता है। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा मजबूत होता है तो जल्दी टूटता नहीं है। और तीसरा है मूर्तियां या खिलौना बनाने में, मैंने वही चीज तो बताया, सांचा या मॉडल बनाने, जैसे एक मॉडल बना दिया जाता है उसी के आधार पर बहुत सारे खिलौने बनाए जाते हैं, और उसी चीज को मूर्ति या फिर खिलौना बनाने में। और तीसरा है इसे अग्निरोधक पदार्थ के रूप में भी प्रयुक्त किया जाता है। तो ये हमारा है chapter number two. Plaster of Paris आपका लास्ट टॉपिक था इस चैप्टर का, यानी कि Acid Bases and Salts, यानी कि अम्ल क्षार एवं लवण का ये लास्ट टॉपिक था। तो ये आप लोगों का क्या हुआ, फुल चैप्टर बिल्कुल समाप्त हो गया, यानी कि फुल चैप्टर आपका ये समाप्त हो गया और आपका चैप्टर नंबर टू यहीं से बिल्कुल एंड हो जाता है। तो आपको सबसे पहले चैप्टर नंबर फर्स्ट देखना है, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सबसे पहले उसको देखना, फिर आपको ये दूसरा चैप्टर देखना है। जब आप दोनों समाप्त कर दो तो कमेंट करना सर तीसरा चैप्टर लाइए, तब मैं आप लोगों के लिए लाऊंगा। वीडियो को आपको ज्यादा से ज्यादा लाइक कर देना है, शेयर कर देना है अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल पर नहीं आया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। ऐसा ही मैं आपको सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराने वाला हूं। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।